वेल्कम बैक यह हाउस प्लान होगा 30 by 36 feet का जो की टोटल 10 80 square feet का हाउस प्लान होगा इसमें दो बेड्रूम कंसीडर किया गया है और साथ में एक किड्स रूम भी काफी लार्ज बेड्रूम इसमें प्रभाइड किया गया है दोनों उसके बाद एक कीचन होगा एक पार्किंग एक छोटा सा गार्डेन भी दिया गया इसमें और साथ में एक लॉन है जिसमें आप ट्री लगा सकते हैं काफी आजबी आइडियल हाउस प्लान है इसमें हर एक पार्ट को यूज किया गया और घर के फसलीटी को प्रभाइड किया गया इसमें इसके डारक्षन के बात करे तो यह complete house south facing होगा और इस complete बास्तु के हिसाब से बनाया गया यह house plan तो पहले outer wall और इसके partition wall को draw कर लेते हैं और mark कर लेते हैं red color से कहां का हमारा outer wall होगा ताकि identification easy हो जाए complete house में आप window अपनी neighbor opening space के हिसाब से भी खोल सकते हैं वैसे में मैंने सारा window east west दिया ताकि proper sunlight और air आ सके तो हम स्टार्ट करते पहले main door से तहीं हमारा main door हो जाएगा जो की 10 feet का रखा गया काफी लार्ज है यह parking वाला area हो जाएगा हमारा तो यह parking area काफी लार्ज रखा गया आप एक car और एक bike इसले स्टेंड कर सकते हैं फिर भी काफे स्पेस बच जाता है इसकी डामेंशन 10 feet by 15 feet रखा गया इस साइड से हमारा 15 feet हो जाएगा और main door हमारा 10 feet हो जाएगा उसके बाद हमारा एक garden दिया गया है जो की 5 feet 8 inch by 8 feet 6 इंच रखा गया काफी लार्ज है जबकि जस्ट कीचन के साइड में हमारा कीचन का एक विंडो गार्डन के तरफ ओपन होगा इस साइड से 5 feet 8 inch और इस साइड से 8 feet 6 inch रखा गया और उसी के साइड में जस्ट सटावा एक लॉन भी है काफी लार्ज बाला आरांड 10 feet के पास जिसकी विर्थ हो जाएगी 2 feet 6 inch इसमें आप ग्रीन ट्री और लार्ज ट्री लगा सकते हैं जो कि हाउस को कूल प्रभाइड करेगा इसकी आटर डामेंशन हो जाएगी 10 feet 10 inch और इसकी विर्थ 2 feet 6 inch हो जाएगी अब हाउस के इंसाइड बढ़ते तो यह मारा में डोर हो जाएगा जो कि पार्किंग एरिया से ओपन होगा वन स्टेप के बाद यह लो कलर का वह वन स्टेप आप दे सकते जिसके डोड की लेंथ विर्थ हो जाएगी आप 4 feet by 8 feet आप इसे डबल डोड भी रख सकते हैं ताक कि एक डोड बाहर एक साइड अंदर के तरफ ओपन होगा उसके जास्ट बाद हमारा लिविंग एरिया हो जाएगा और उसी के साथ एक ओपन स्पेस भी होगा काफी लार्ज तो लिविंग एरिया की डाइमेंशन 9 feet 9 inch by 18 feet 5 inch रखेंगे काफी लार्ज है तो इस साइड से मार 9 feet 9 inch और इस साइड से मारा 18 feet 5 inch हो जाएगा उसके बाद हम बढ़ते कीचन के तरफ जो की इस्ट साथ इस्ट के डारक्शन होगा एक कंप्लीट हाउस प्लान बास्तु के साब से बना गया है इसकी डायमेंशन हो जाएगी 8 feet 6 inch by 8 feet और विंडो इसका ओपन होगा गार्डन के तरफ काफी लार्ज स्पेस कीचन का के बाद स्टेयर प्रोवाइड किया गया है जो कि फर्स्ट फ्लोर पे ले जाएगा इसकी विर्थ हो जाएगी 3 feet और इससी के जस्ट नीचे वाला एरिया जो हो जाएगा ओपन स्पेस उसे हम एजर डानिंग एरिया यूज कर सकते या फिर आप डानिंग एरिया किचन के जस्ट आउटसाइड भी शिफ्ट कर सकते यह आपके मोडिफिकेशन पर डिपेंड करता है इसकी डायमेंशन की बात करते यह स्टेयर वाला एरिया अमारा सावन फीट सावन इंच बाई 10 फीट हो जाएगा आप यहां पर डानिंग एरि तो अमारा गार्डन के तरफ हो पोन होगा ताकि प्रोपर सनलाइट और एयर एक्सचेंज हो सके ज्यादा लार्ज विंडो रहने पर सनलाइट प्रोपर आता है किचन के जस्ट आपोजिट एक कोमन लेट बात बनाए गया जो कि तीनों बेडरूम के लिए यूज में होगा यह कोमन लेट बात की डारेक्शन जस्ट अपोजिट टू कीचन होगा इसकी डामेंशन एट फीट बाई 7 फीट 5 इंच रखा गया काफी लार्ज स्पेस हो जाता आए अप अपना वासिंग एरिया भी इसी में अर्जस्ट कर सकते हैं वासिंग मसीन इसी में डाल सकते हैं उ जोकी open to sky लिए अब हम तीनों बेडरूम और किट्स बेडरूम का की बात करेते हमारा फॉस्ट बेडरूम हो जाएगा जो की किचन के जस्ट साइड में तरह लॉन के तरफ ओपन होगा यह हमारा बेडरूम फस्ट हो जाएगा जिसकी एक विंडो गार्डन के तरफ भी ओपन होगी तो इसकी डाइमेंशन की बात करते हमारा कम्पलीट 10 फिट 10 इंच बाइ 11 फिट 9 इंच रखा गया काफी लार्ज रूम है यह इस साइड से हमारा 11 फिट 9 इंच हो जाएगा और लॉन के साइड से 10 फिट 10 इंच इसमें द एक व्रिट्व साहजश क तरफ अब इसमें एक और प्रोभाइड के तरफ ओपन होगा तो आप संस्पार में च्रहां सकते हैं Type कि आप कि दूम में तुमैने से कनवर्ट किया कि दूम में कि इस रूम यह काफी लार्ज स्पेस हो जाता कि शुरूम के लिए बेडरूम फस्त यह बेडरूम सकेंड हो जाएगा इसके डायमेंशन की बात करते हमारा कंप्लीट हाउस रूम ये 10 फीट बाइ 12 फीट रखा गया काफी लार्ज स्पेस है और इसमें एक स्टेडी टेबल भी प्रोवाइड किया गया है इसमें साइड से 12 फीट और स्टेर के साइड से हमारा 10 फीट हो जाएगा और ये विंडो हमारा वेस्ट फेसिंग ओपन होगा क कि प्रोपर्शन लाइट और एर आ सके और उसी के साथ में एक लार्ज स्टेडी टेबल भी दिया गया अब यह हमारा हो जाएगा ओपन स्पेस और अब हम बात करते हैं और यहां पे आप एक पूजा एरिया प्रोवाइड कर सकते हैं तो कंप्लीट हाउस में पूजा एरिय प्रोपर्शन हो जाएगी 10 फीट वाइट एंफिट और इसकी यह जाएगी लार्ज विंडो जो की इस्ट फेसिंग होगा और इसमें आप टोटल इस साइट से हमारा 10 फीट और इस साइट से 10 फीट हो जाएगा काफी लार्ज स्पेस है यह बेडरूम भी तो अब हम इसके अबर टोटल लेंथ इसकी हो जाएगी 36 फीट फ्रॉम इस्ट वेस्ट और फ्रॉम नर्थ साथ हमारा हो जाएगा 30 फीट कम्प्लीट हाउस 30 फीट बाई 36 फीट का होगा जो की 10 80 स्क्वार फीट का है इसके आउटर वाल और पार्टिशन वाल की बारत करें तो आप यहां प अब फस्ट फ्लोर की बात करें तो आप फस्ट फ्लोर एजटीज रख सकते हैं या फिर आप कीचन वाले एरिया को रिप्लेस करके ओपन टैरिस में यूज कर सकते हैं या फिर एक रूम बढ़ा सकते हैं यहां पे तो पार्किंग वाला एरिया का जो आदा स्पेस होगा पूरा कम्प्लीटली ओपन होगा और कीचन वाला एरिया ओपन टैरिस के फॉर्म में यूज हो जाएगा अब इसमें नमर पीलर काउंट कर लेते हैं कि आप कितना पीलर यूज कर सकते हैं तो इसमें आप टोटल वान टू टू त्री फोर फाइब शिक्स सेवन एट नाइन 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 तो आप यहां पे टोटल 17 पीलर यूज कर सकते हैं पीलर के डामेंशन के बाद के तुमारे ये 10 इंच बाए 12 इंच हो जाएगा इसमें आप जी प्लस टू फ्लोर तक के लिए ये डामेंशन यूज कर सकते हैं पीलर का 10 इंच बाए 12 इंच कॉस्टिंग की बात करते हैं पे आपको एप्रॉक्स 16 लाक यूज हो जाएगा तो ये आज का हाउस प्लान रहा लाइक अच्छा लगा हो तो लाइक करें दोन फोरगेट तो सब्सक्राइब थैंक्स फर वाचिंग जिन्टाइब थैंक्स फर वाचिंग